हेलो एवरीवन, आज के video में हम बनाएंगे ये पिन बिल का Design. तो ये मैंने थ्री डी लुक में बनाया है। इस Design से आप अपनी इमेजिनेशन से जैसे Cushion cover, bedsheet या कुछ भी अपनी इमेजिनेशन से बना सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। Design बनाने के लिए मैंने ये कपड़े की कटिंग कर ली है। चार पीस लिए हैं वाइट कलर के। मेजरमेंट में है ये पीसेस हमारे साढ़े चार इंच है, यहाँ से यहाँ से भी साढ़े चार इंच है। और ये पीसेस भी हमारे सेम साइज के हैं। चार पीस लेने हैं वाइट कलर के। और ये चार पीस हैं, ये भी हमें सेम साइज के लेने हैं। जैसे ये भी हमारे साढ़े चार इंच है, यहाँ से यहाँ से भी साढ़े चार इंच है। चारों पीसेस हमारे सेम साइज के हैं। अब सबसे पहले हमें ये पीस रेडी करने हैं। जैसे ये पीस है, इसे हमें इस तरह से रखना है और ये पीस इसके ऊपर इस तरह से ऐसे रखेंगे। ये पीस भी इसी तरह रख लेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ से हमें ये कॉर्नर है और ये कॉर्नर दोनों को मिलाते हुए एक लाइन लगानी है। इसके बाद जितना हम कपड़ा रखते हैं सिलाई के लिए उतना रख के एक और लाइन लगानी है। इस साइड में भी हाफ ट्रायंगल रेडी करने हैं हमें। इनके मार्किंग हो गई है। अब जैसे मार्किंग की है, जैसे ये साइड की जो हमारी लाइन है यहाँ से हमें सिलाई लगा देनी है। ये भी इसी तरह लगाएंगे। सिलाई मैंने यहाँ पर लगा दी है। अब यहाँ से हमें सेंटर से कटिंग कर लेनी है इसकी। ये पीस भी इसी तरह कट कर लेना है। इसके बाद हमें यहाँ पर प्रेस कर लेनी है और इस कपड़े को हमें इस तरह से टर्न करना है। ऐसे खोलेंगे और यहाँ पर भी प्रेस कर लेंगे। सारे पीस ऐसे ही रेडी करेंगे। यहाँ पर प्रेस कर दी है। इसके बाद ये कॉर्नर हमारे इस तरह से निकल आते हैं। इनको भी हमें बराबर करके कट कर लेना है। बाकी के पीस भी इसी तरह रेडी कर लेंगे। ये पीस रेडी हो गए हैं। इसके बाद ये एक पीस मैं लूँगी। इसको हमें यहाँ से इस तरह से ऐसे फोल्ड कर लेना है बराबर रख के और यहाँ पर प्रेस कर देनी है। सारे पीसेस इसी तरह फोल्ड कर लेंगे। ये पीसेस रेडी हो गए हैं। अब ये पीस है, इनको हमें इस तरह से ऐसे रख लेना है। चारों पीस इस तरह से रख लेंगे। अब ये पीसेस हैं, इनको सेट करेंगे। इस पीस को हम सेट करेंगे तो ये पीस है, इसे हमें इस तरह से ये कॉर्नर है यहाँ तक ऐसे मिला देना है। तो ये हमारा इस शेप में बन गया है इस तरह से। अब इसे हमें इस कॉर्नर में लगाना है, यहाँ से यहाँ तक। तो यहाँ पर लगाना है, तो यहाँ पर हमें पिन लगा देनी है।
इसके बाद ये दूसरा पीस है, इसे भी हमें इस तरह से ऐसे इसके बराबर इस तरह से फोल्ड कर लेना है और ये हम इस साइड में लगा देंगे। ये ओपन स्पेस है, यहाँ पे इस साइड में लगना चाहिए और यहाँ पर भी पिन लगा देंगे। अब ये पीस है लास्ट, इसे हमें इस तरह से यहाँ से फोल्ड करना है। तो ये ओपन स्पेस हमारा इस साइड में ऐसे आएगा और यहाँ पर भी हमें पिन लगा देनी है। तो एकदम बराबर कपड़े को करके यहाँ पर ऐसे पिन लगा देंगे। चारों पीस लग गए हैं तो ये हमारा जैसे पिन व्हील की शेप आ गई है। अब इनको हमें सिलना है, यहाँ से यहाँ तक सिल देंगे। ये भी इसी तरह सारे इसके साथ अटैच कर देने हैं, जिसी जिस तरह रखे हैं उसी तरह हमें कपड़े के साथ अटैच कर देने हैं। सारे पीस स्टिच करके यहाँ पर ज्वाइन कर दिए हैं। यहाँ पर डायरेक्ट भी हम लगा सकते हैं, स्टिच करके थोड़ा और इजी हो जाएगा। अब इनको हमें इस तरह से सिलना है, जैसे ये दोनों पीस हैं, यहाँ पर सिलाई लगा देनी है और ये यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। दोनों पीस सिल दिए हैं। अब इन पीसेस को हमें इस पीस के साथ सिलना है। तो यहाँ पर ये सेंटर की सिलाई है, इसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर हमारा जैसे थोड़ा मोटा हो जाता है तो इस सिलाई को हमें इस तरह से खोल लेना है दूसरी साइड से भी, फिर हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है। सेंटर की सिलाई लगा दी है। अब ये पीस हमारा बनके रेडी हो गया है। अब बैक साइड में हमें प्रेस कैसे करनी है, जैसे दोनों सिलाइयों को खोल लेना है, फिर से हमें यहाँ पर इस तरह से प्रेस कर लेनी है और यहाँ भी इस तरह से। इससे क्या हमारा एक अच्छे से बैठ जाएगा जो भी कपड़े का पीस लगा हुआ है। अब देखिए ये पिन व्हील हमारा रेडी हो गया है। तो ये हमारा थ्री डी लुक में आया है इस तरह से। इसके बाद साइड में जो भी कपड़ा है, जैसे हमारा थोड़ा थोड़ा आगे पीछे हो जाता है सिलाई करते टाइम, इसे हमें बराबर कर लेना है चारों ओर से। तो ये पीस बन के रेडी हुआ है हमारा नाइन इंच, यहाँ से भी नाइन इंच है। तो अगर आपको जैसे बड़ा बनाना है तो ये आप बड़ा कर सकते हैं। जैसे ये मैंने साढ़े चार इंच लिया है, आप यहाँ पर पाँच छः सात जितना बड़ा बनाना है उस हिसाब से ले लें। अब जैसे बड़ा बनाना है तो बड़ा करके आप इस तरह से इसका बड़ा बना के Cushion cover बना सकते हैं, या फिर इतना ही रखना है तो इस तरह का जैसे और एक पीस बना लेंगे इधर के लिए, चार पीस बना लेंगे तो हमारा Cushion cover हो जाएगा। और अगर आपको जैसे bedsheet बनानी है, इसका डिज़ाइन और बड़ा करना है तो इस तरह के ब्लॉक बना लें और आगे आगे ऐसे ही ज्वाइन करते जाएंगे। Design हमारा बन गया है। अब इस Design से आप कुछ भी अपनी इमेजिनेशन से बना सकते हैं। Design आपको कैसा लगा? Design अच्छा लगा हो तो video को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं अगले इसी तरह के नए video के साथ।